हनुमान मंदिर सारंगपुर के बारे में संपूर्ण जानकारी। गुजरात के सारंगपुर में एक ऐसा मंदिर है जहां हनुमान जी के चरणों में बैठे हैं शनिदेव और माना जाता है कि यहां दर्शन करने वालों पर शनि की कुदृष्टि नहीं पड़ती। कहा जाता है कि शनिवार को हनुमान जी की पूजा करने वालों पर शनिदेव दयावान रहते हैं। हनुमान और शनि के इस संबंध का प्रतीक है गुजरात में भावनगर के सारंगपुर में भगवान हनुमान का एक प्राचीन मंदिर, जिसे कष्टभंजन हनुमान जी के नाम से जाना जाता है। यह मंदिर अपने आप में बेहद खास है क्योंकि इस मंदिर में श्री हनुमान के साथ शनिदेव भी विराजित हैं। साथ ही यहाँ शनिदेव स्त्री रूप में हनुमान के चरणों में बैठे दिखाई देते हैं। ऐसी मान्यता है कि इस मंदिर को लेकर कहा जाता है कि यदि किसी भी भक्त की कुंडली में शनि दोष हो तो कष्टभंजन हनुमान के दर्शन और पूजा अर्चना करने से इसका प्रभाव खत्म हो जाता है। साथ ही यहाँ आने वाले भक्तों की सभी मनोकामनाएं पूर्ण हो जाती हैं। क्या है इस मंदिर की पौराणिक कथा? कष्टभंजन हनुमान मंदिर सारंगपुर के पीछे एक पौराणिक मान्यता जुड़ी है जिसमें बताया गया है कि कैसे हनुमान जी ने शनि प्रकोप से अपने भक्तों को यहाँ मुक्ति दिलाई थी। कहते हैं कि एक समय शनिदेव का प्रकोप काफी बढ़ गया था। इस कष्ट से बचने के लिए पृथ्वीवासियों ने हनुमान जी से प्रार्थना की। भक्तों के कष्ट से क्रोधित होकर हनुमान जी शनिदेव से युद्ध करने चल पड़े। जब शनिदेव को यह पता चला तो वे बहुत डर गए और बचने के लिए उपाय सोचने लगे। शनिदेव जानते थे कि हनुमान जी बाल ब्रह्मचारी हैं और वे शरणागत स्त्री पर कभी हाथ नहीं उठा सकते, इसलिए उन्होंने स्त्री रूप धारण कर लिया और हनुमान जी के चरणों में गिरकर क्षमा मांगने लगे और भक्तों पर से अपना प्रकोप भी हटा लिया। तभी से सारंगपुर के कष्टभंजन हनुमान मंदिर में शनिदेव को हनुमान जी के चरणों में स्त्री रूप में ही पूजा जाता है और भक्तों के कष्टों का निवारण करने के लिए इस मंदिर को कष्टभंजन हनुमान मंदिर के नाम से जाना जाता है। विशाल और भव्य किले की तरह बना कष्टभंजन का अति सुंदर और चमत्कारी मंदिर है। ऐसा भी कहा जाता है कि केसरी नंदन के मंदिरों में से कष्टभंजन हनुमान मंदिर सबसे वैभवपूर्ण मंदिर है। गुजरात में अहमदाबाद से भावनगर की ओर जाते हुए करीब 175 किलोमीटर की दूरी पर कष्टभंजन हनुमान का यह स्थान है। किसी राजा के स्थान की तरह सजे इस मंदिर के विशाल और भव्य मंडप के बीच 45 किलो सोने और 95 किलो चांदी से बने एक सुंदर सिंहासन पर हनुमान जी विराजमान हैं। उनके शीश पर हीरे जवाहरात का मुकुट है और पैरों के पास एक सोने की गदा भी रखी है। उनके चारों ओर वानरों की सेना दिखती है और उनके पैरों के निकट स्त्री रूपी।
शनिदेव जी मौजूद है। मान्यता है कि पवन पुत्र का स्वर्ण आभूषणों से लदा हुआ ऐसा भव्य और दुर्लभ रूप कहीं और देखने को नहीं मिलता है। यहाँ महाराजा बनकर भक्तों के दुख दूर करते हैं हनुमान जी। श्री राम के प्रिय और भक्तों के दुख हरने वाले प्रभु हनुमान की महिमा अपरंपार है। उनके विविध रूप श्रद्धालुओं को सुख प्रदान करने वाले हैं। बजरंग बली की ऐसे ही अनूठे स्वरूप की झलक गुजरात के सारंगपुर स्थित कष्टभंजन मंदिर में देखने को मिलती है। यहाँ हनुमान जी एक महाराजा की तरह अपनी प्रजा के सारे दुख दूर करते हैं। कष्टभंजन हनुमान मंदिर सारंगपुर अहमदाबाद के भावनगर रेलवे लाइन पर स्थित बोटाद जंक्शन से करीब 12 मील दूर है। मंदिर में हनुमान जी की बलवान स्वरूप की मूर्ति स्थापित है। कष्टभंजन हनुमान मंदिर की स्थापना 1905 विक्रम संवत में हुई थी। इस मंदिर की नींव अश्विन कृष्ण पक्ष की पंचमी में पड़ी थी। इस मंदिर को सदगुरु गोपालानंद स्वामी ने बनवाया था। जानकारों के अनुसार करीब 200 वर्ष पहले स्वामी नारायण मंदिर के स्थान पर सत्संग कर रहे थे। वे उस समय बजरंग बली की भक्ति में तल्लीन थे। तभी स्वामी नारायण को हनुमान जी के उस दिव्य रूप के दर्शन हुए। इसी के बाद मंदिर का निर्माण हुआ। कष्टभंजन हनुमान मंदिर का निर्माण स्वामी नारायण के भक्त गोपालानंद स्वामी ने कराया था। उन्होंने यहाँ बजरंग बली के बलशाली स्वरूप की मूर्ति की स्थापना कराई। मंदिर प्रशासन के अनुसार बजरंग बली की मूर्ति में साक्षात भगवान विराजमान है। मंदिर में मूर्ति की प्रतिष्ठा के समय स्वामी गोपालानंद ने इसे एक रॉड से इसे स्पर्श किया था, तभी मूर्ति में जान आ गई और वह हिलने लगी थी। मंदिर में हनुमान जी की प्रभावशाली मूर्ति है। यहाँ बजरंग बली रौबदार मूछों के साथ एक महाराजा की तरह सिंहासन पर विराजमान है, जबकि उनके चारों ओर वानर सेना का दल है। मंदिर में जिस सिंहासन पर बजरंग बली विराजमान है, उसमें 45 किलो सोना और पचानवे किलो चांदी का प्रयोग किया गया है, जबकि हनुमान जी के मुकुट में असंख्य हीरे जवाहरात जड़े हुए हैं। सिंहासन के पास सोने की गदा रखी हुई है। जिन लोगों पर नकारात्मक शक्तियां हावी होती हैं और वे मानसिक रूप से विचलित होते हैं, ऐसे लोगों को बजरंग बली की मूर्ति के सामने खड़ा किया जाता है और उन्हें वो रॉड स्पर्श कराई जाती है, जिसका इस्तेमाल मूर्ति स्थापना के समय स्वामी गोपालानंद ने किया था। मंदिर की देखरेख के लिए कोठारी गोवर्धन दास ने सन 1899 में शास्त्री यंगना पुरुष को नियुक्त किया। शास्त्री ने अपने समयकाल में मंदिर प्रांगण का विस्तार किया। इसी के साथ मंदिर के पास में अपने आवास का भी निर्माण कराया। दो बार है आरती का विधान। कष्टभग्न हनुमान के इस मंदिर में दो बार आरती का विधान है। पहली आरती सुबह पाँच दशमलव तीन शून्य बजे होती है। आरती से पहले पवन पुत्र का रात्रि श्रृंगार उतारा जाता है, फिर नए वस्त्र पहनाकर स्वर्ण आभूषणों से उनका भव्य श्रृंगार किया जाता है और इसके बाद वेद मंत्रों और हनुमान चालीसा के पाठ के बीच संपन्न होती है।
हनुमान लला की यह आरती। बजरंग बली के इस मंदिर में वैसे तो रोजाना ही भक्तों का तांता लगा रहता है, लेकिन मंगलवार और शनिवार को यहाँ लाखों भक्त आते हैं। नारियल, पुष्प और मिठाई का प्रसाद केसरी नंदन को भेंट कर प्रार्थना करते हैं। कुछ भक्त तो मात्र शनि प्रकोपों से मुक्ति के लिए यहाँ आते हैं, क्योंकि वो जानते हैं कि वो तो शनिदेव से डरते हैं, लेकिन शनिदेव अगर किसी से डरते हैं तो वे हैं स्वयं संकट मोचन हनुमान। हनुमान मंदिर सारंगपुर के बारे में संपूर्ण जानकारी। गुजरात।